हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आपकी यूट्यूब चैनल Job India में स्वागत करता हूं। प्यारे दोस्तों, अभी आपने हमारे यूट्यूब चैनल Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Kalyan Singh super speciality cancer संस्थान लखनऊ नर्स भर्ती 2024। दोस्तों, Kalyan Singh super speciality cancer संस्थान लखनऊ की तरफ से 315 पदों पर nursing officer, male female, junior engineer, JE, paramedical, इसके अलावा वेरियस पोजीशन पर परमानेंट भर्ती निकाली गई है। इसका एग्जाम दोस्तों हो चुका है। एग्जाम होने के बाद मेरे पास बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि सर इसका रिजल्ट कब आएगा, तो आज हम आपको इस वीडियो में जानकारी देंगे रिजल्ट के बारे में, क्योंकि आज की डेट में आज है 3 जून और अभी अभी जो है Result Date की नोटिस बिल्कुल ऑफिशियल जो है जारी कर दिया गया है। आप लोग देख सकते हो 3 जून 2024 की डेट में जो है Kalyan Singh super speciality cancer संस्थान लखनऊ ने जो है ऑफिशियल एग्जाम डेट के साथ साथ मैं अगर बात करूं तो Result Date तो डिक्लेयर किया गया है। एग्जाम डेट क्या था आपका, कौन कौन से पोजीशन पर एग्जाम हुआ था और किस किस पोजीशन का जो रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है इसकी जानकारी देंगे। बाकी 3 जून Result Date की नोटिस यहाँ पे आ चुकी है। तो चलिए दोस्तों, आपको लेके चलते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर, बात करेंगे पोजीशन के बारे में जिसका एग्जाम मई में हुआ था, और इसके बाद बात करेंगे Result Date के बारे में, आपका रिजल्ट कब आएगा इसकी जानकारी देंगे। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो पल पल की अपडेट के लिए। बिल्कुल जस्ट अभी अभी 10 मिनट पहले वेबसाइट पर यह नोटिस पब्लिश किया गया है और सबसे पहले अपडेट मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल Job India पर दे रहा हूं। तो चलिए चलते हैं गूगल पर, सर्च करेंगे KSSSCI। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख पा रहे होंगे, आपको जाना है गूगल पर, सर्च करना है KSSSCI। जैसे आप लोग सर्च करोगे नई वेबसाइट शो होगी। यहाँ पे आप लोग देखिए Kalyan Singh super speciality cancer institute, ये बिल्कुल ऑफिशियल वेबसाइट है। आपको जाना है डायरेक्ट होम पेज पर। दोस्तों इस होम पेज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ पे क्लिक करके डायरेक्ट आप लोग 2 सेकंड के अंदर इस पेज पर आ सकते हो। Kalyan Singh super speciality cancer institute CGCT Lucknow. जैसे आप लोग इस वेबसाइट पर आओगे तो यहाँ पे आपको नीचे आना है, नोटिस बोर्ड वाले ऑप्शन पे आओगे तो देखिए notice regarding ADVT number KSSSCI oblique E R sixteen oblique one से लेकर twenty one oblique twenty twenty three से ट्वेंटी फोर। आज है 3 जून, आज है 3 जून और अभी भी जो है नोटिस यहाँ पे पब्लिश किया गया है।
इसके पहले इसी से रिलेटेड यहाँ पे एक नोटिस और पब्लिश किया गया था, मैं आपको दिखा देता हूँ क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी है। Notice regarding ADVT number E R sixteen oblique one से लेकर twenty one oblique twenty three से ट्वेंटी फोर। जैसे आप लोग इस पर क्लिक करोगे नोटिस यहाँ पे ओपन हो जाएगी। इस नोटिस में एग्जाम डेट के बारे में बताया गया था और पोजीशन वाइज यहाँ पे एग्जाम डेट शिफ्ट वाइज यहाँ पे जानकारी दिया गया था, जिसका एग्जाम आप लोगों का, जिसका रिजल्ट आप लोगों का रिजल्ट डेट आ चुका है। तो अभी आप लोग देखोगे तो आप लोगों का जो एग्ज़ाम हुआ था फिफ्टीन मई को, क्योंकि बहुत सारे कन्फ्यूज हो सकते हैं इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। इसका एक और भर्ती था जिसका एग्ज़ाम तीस मई को हुआ था। बहुत सारे कमेंट अभी आएंगे मेरे पास कि सर जो थर्टी मई को एग्ज़ाम हुआ है क्या इसका रिजल्ट आ रहा है? तो जी जी नहीं, जो तीस मई को एग्ज़ाम हुआ है उसका रिजल्ट यहाँ पे नहीं आ रहा है, उसका रिजल्ट डेट अभी डिक्लेयर नहीं किया गया है। अभी किसका रिजल्ट डेट यहाँ पे डिक्लेयर किया गया है मैं बता रहा हूँ, नर्सिंग ऑफिसर का। और नर्सिंग ऑफिसर के साथ साथ यहाँ पे देखिए नर्सिंग ऑफिसर पाँच शिफ्ट में एग्जाम हुआ था, फिफ्टीन मई, सिक्सटीन मई, सेवनटीन मई और एटीन मई आपका एग्जाम चला था। अगर आपने फिफ्टीन मई या फिर सिक्सटीन मई या फिर सेवनटीन मई या फिर एटीन मई को एग्जाम दिया है तो आप लोगों का जो रिजल्ट डेट है डिक्लेयर कर दिया गया है। तो नर्सिंग ऑफिसर का पाँच शिफ्ट में एग्जाम हुआ था, पैथोलॉजी टेक्नीशियन का एग्जाम हुआ था फिफ्टीन मई से लेकर एटीन मई के बीच में, emergency medical technician, audio visual technician, echo technician और नर्सिंग ऑफिसर और OT technician, technician dialysis, nuclear medicine technologist, medical gas pipeline technician, radiotherapy technician, OT assistant, anaesthesia technician, ECG technician, microbiology technician, junior engineer civil, junior engineer electrical, clinical psychology, biomedical technician, PFT technician, blood bank technician और रेडियोलॉजी टेक्नीशियन। इन सभी पोजीशन का जो एग्जाम फिफ्टीन मई, सिक्सटीन मई, सेवनटीन मई और एटीन मई को हुआ था, इसका दोस्तों रिजल्ट डेट यहाँ पे डिक्लेयर कर दिया गया है। इसका रिजल्ट कब आएगा चलिए मैं आपको जानकारी दे देता हूँ। तो यहाँ पे नोटिस बोर्ड वाले ऑप्शन पे आओगे तो जैसे नोटिस बोर्ड वाले ऑप्शन पे आओगे तो आज की डेट में यह नोटिस पब्लिश किया गया है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे। जैसे आप लोग क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखिए Kalyan Singh Kalyan Singh super speciality cancer institute, C G city, Sultanpur road, Lucknow, pin code है two two six double zero two. और यहाँ पे आप लोग देखो लेटर नंबर दिया गया है K S S S C I oblique E R oblique five five six oblique two three eight oblique twenty twenty four. Date mention है तीन जून दो हज़ार चौबीस। नोटिस यहाँ पे है regarding A D V T number दिया गया है, पढ़ लेना। यहाँ पे बताया गया है the result और the result for direct recruitment for non teaching post vide A D V T number K S S S C I oblique E R sixteen oblique one से लेकर twenty one oblique twenty three से twenty four is under process. The tentative date of the result is schedule of second week of June twenty twenty four. तो अभी मैं आपको बता देता हूँ, देखिए घुमा फिरा के मैं वीडियो नहीं बना रहा हूँ क्योंकि अभी जो है मई में दो भर्तियों का एग्जाम हुआ है। एक भर्ती 315 पदों पर वैकेंसी निकाली गई थी। ये जो 315 पदों पर वैकेंसी निकाली गई थी, इसका एग्जाम 15 मई, 16 मई, 17 मई और 18 मई को हुआ है। तो 315 पदों पर जो भर्ती निकाली गई है, 15, 16, 17, 18 मई को एग्जाम हुआ है। इसमें बहुत सारे पोजीशन पर एग्जाम हुआ है। इसमें नर्सिंग ऑफिसर का भी एग्जाम हुआ है और पैथोलॉजी टेक्नीशियन, जूनियर इंजीनियर और भी बहुत सारे पोजीशन पर एग्जाम हुआ है। इसका जो रिजल्ट है सेकेंड वीक ऑफ जून 2024 में डिक्लेयर किया जाएगा। अभी जो आप लोगों का रिजल्ट प्रोसेस है, जो रिजल्ट है अंडर प्रोसेस है, क्लियर हो चुका है, नो डाउट। जी हाँ। और एक और भर्ती जो है निकाला गया था जिसका एग्जाम मई में हुआ था, 30 मई को एग्जाम हुआ था। 30 मई को जो एग्जाम हुआ था, इसका जो रॉ मार्क्स है, जो रिजल्ट है, जारी कर दिया गया है। तो अभी जो 15, 16, 17, 18 मई को एग्जाम हुआ है, उसका जो रिजल्ट है सेकेंड वीक ऑफ जून 2024 में डिक्लेयर कर दिया जाएगा। बाकी जो 30 मई को एग्जाम हुआ था, यहाँ पे आप लोग पढ़ लेना, इसका ए डी वी टी नंबर है ई आर ट्वेंटी ऑब्लिक वन से लेकर नाइन ऑब्लिक ट्वेंटी थ्री सौ ट्वेंटी फोर। इसका दोस्तों 3 जून सुबह 10 बजे से यहाँ पे ग्रीवेंस पोर्टल लॉन्च कर दिया गया, ओपन हो चुका है। 5 जून तक आप लोग शिकायत कर सकते हो, कोई भी क्वेरी है आप लोग यहाँ से ले सकते हो। बाकी रॉ स्कोर यहाँ पे जारी कर दिया गया है, जिसका 30 मई को एग्जाम हुआ था। तो 30 मई को जो एग्जाम हुआ था, C S S D assistant dental technician grade second, M L T ophthalmic technician, senior administrative assistant, technical assistant, neuro otology technician, radiology technician, radiotherapy, urodynamic technician. इसका जो है रॉ मार्क्स आ चुका है, यानी रिजल्ट यहाँ पे आ चुका है। रॉ मार्क्स आप लोग देख सकते हो। साथ ही कोई भी अगर आप लोगों को जो रॉ स्कोर दिया गया है इससे रिलेटेड कोई क्वेरी है, आप लोग 3 जून से लेकर 5 जून सुबह 10 बजे तक क्वेरी कर सकते हैं। धन्यवाद।